ओ, शाती जैसे कल हम सभी ने राइट टाइम पर राइट व्यवहार करने के ऊपर क्लास की आज हम क्लास करेंगे यथार्थ याद क्या है आज की क्लास का टाइटिल ये रहेगा इसी को लेके सुचना है बाबा ने अभी वही फीलिंग्स में दी है कि बच्चे अगर याद ही अधार्थ नहीं है तो प्राप्ती अधार्थ कैसे होगी मुझे चेक करना है मैं भगवान को याद करती हूँ या मैं फर्याद करती हूँ यदि मेरी इस्थिती फर्यादी की है तो मुझे प्राप्ती भी भिकारी के सवान ही होगी क्योंकि मांगने वाले को तो बिक्षा ही मिलती है अधिकार भी मैं थर्ड राइट है यदार्थ याद की पहली पहचान लिख लो आप अपने पास याद यदार्थ है तो प्राप्ती एक्यूरेट होगी प्राप्ती भी अथार्थ होगी वही प्राप्ती होगी जिसका संकल्ब किया है और यदि प्राप्ती अथार्थ नहीं है तो हमेशा याद रखो जो बाबा कहते मुर्लियों में हमें विधी नहीं तो सिद्धी भी नहीं अगर मैं आत्मा सिध्धी स्वरूप नहीं बनी हूँ इसका मतलब है मेरी विधी राइट नहीं है तो कैसे कैसे पहचानेंगे कि मेरी याद एक्यूरेट है या नहीं मैं याद में हूँ या फर्याद में हूँ क्या सिम्टम्स बाबा ने बताए है तो बाबा ने बड़ी अच्छे चीफ फीलिंग्स को टेक्श किया है जो वाइट बोर्ड के माध्यम से मैं आपको पूरी तरह एक्स्प्लीन करने का प्रियास करोगा जो भी बाबा कराना चाहेंगे तो पूरे अटेंशन के साथ किलास में रहें क्योंकि मैं देखता हूँ काफी लोग आप में से हिलते डुलते ही रहते हैं हिलना डुलना चलो ठीक है थोड़ा बहुत शरीरी कुछ से आपको रहे तो यह बात तक अलग है लेकिन एक अच्छा विध्यारती वो जो पूरी तरह से कॉंसेंट्रेशन के साथ एक्क्यूरेटली वहां पर बैठकर अपने को दिहान से बढ़ाई करें तो आज का जो टाइटिल है क्लास का वो क्या रहेगा यह थार्थ याद अर्थात एक्क्यूरेट रिमेंब्रेंस एक्क्यूरेट हम एक्क्यूरेट दुनिया में जाने वाले हैं गीता में भी कहा है हे अर्जुन मुझे पूरा वही प्राप्त करते हैं जो मुझे यथार्थ पहचानते हैं यथार्थ ता के लिए हमने एक प्रोसस शुरू किया था जिस दिन अम्रत बेला शुरू किया था कि सबसे पहले किसकी यथार्थ ता पहचाननी है कौन हूँ मैं क्या मैं खुद को भी जानती हूँ प्रोपर क्योंकि बाप को याद करने से पहले कौन हूँ मैं को जानना बहुत इम्पॉर्टेंट है कौन हूँ मैं? क्या हूँ मैं? क्या करतबे हैं मेरे? किसके साथ रिष्टे हैं मेरे ये अपनी कम्प्लीट भैचान किसके साथ क्या रिष्टा है? क्या कर्म कहानी है मेरी? कहाँ से आई हूँ मैं? क्यों आई हूँ मैं? ये वो सवाल हैं जिनके चिनतन से आप खुद को जानेंगे गहराई से जानेंगे मेरा स्वरूप क्या है? अपने विसे में हम जितना जानेंगे तो मेरी जरूरत की चीजे कहां मिलती हैं? तब मैं उन दुकानों को खुजूंगा उन इस्थानों को खुजूंगा मेरी प्राप्तियां क्या है? तब मैं वो समझ पाऊंगा जब मैं खुद को समझ पाऊंगा क्योंकि मैं अपने को ये शरीर समझे हुए जीवन जी रहा हूं इसलिए मुझे शरीर की प्राप्तियां ही समझ में आती है इसलिए मुझे सत्युकता भी गहने होंगे, मकान होंगे, प्लेन होंगे यही बास समझ में आती है रादर देन इस बात के कि मदिव्यता होगी, पावन्ता होगी, मधुरता होगी, सच्चाई होगी, सफाई होगी, सादगी होगी, शांती होगी ये मुझे को पड़ा समझने में है, जो कि मैं खुद को पूरा नहीं जानती, तो मुझे क्या चाहिए? मुझे क्या चाहिए, इसकी भी मुझे समझ नहीं है। मुझे क्या मांगना है, क्या नहीं मांगना है, और बिन मांगे मोती मिले, मांगे मिले नभीख, इसका accurate अर्थिया है। क्या मुझे आत्मा को सच में कुछ भी मांगने की आवर्शक्ता भी है, या मुझे automatic मिलेगा। जैसे फॉन को charger के साथ source से connect कर switch on करते ही, फॉन को कहना नहीं पड़ता कि मुझे charge करूँ। जैसे gas on करके पानी को उसके उपर रख देने से बरतन में पानी को कहना नहीं पड़ता कि मुझे गर्म करो। जो आपका natural गुण है वो उसके अंदर आ जाएगा। धूप में बैठने के बाद आपको यह कहना नहीं पड़ता कि हे सूर्य मुझे गर्माहट महसूस कराओ। पानी पीकर आपको पानी से कहना नहीं पड़ता कि हे पानी मेरी प्यास मिटाओ। खाना खाकर खाने से आपको यह कहना नहीं पड़ता कि हे बोजर मेरी भूठ मिटाओ। समझे इस बात को यह सधारण बाते हैं आपको लगे तो रोज हम भी जानते हैं। हम जानते हैं यह हम महसूस करते हैं। यह बात है। ओ-टोमेटिक है, कुछ भी मांगने की जरूरती नहीं है। हम भगवान की संतान हैं, हम मांगने वाले नहीं, देने वाले की संतान हैं। हम दाता के बच्चे हैं, तो जैसा रचेता वैसी रचना। सेर का गुर्ण सेर के बच्चे में आता है तो भगवान का गुर्ण भगवान के बच्च लोग उसा है सूचे इस बागत, गहनता से सूचे, पूछे अपने आपसे ये है यथारता तो पहले जब तक क्योंकि मैं आत्मा मेरी यथारता को नहीं जानती हूँ इसलिए मैं भक्तों की तरह कहीं न कहीं ये दे दो, वो दे दो, ये कर दो, ऐसा कर दो, मदद कर दो, व्यर्थ से मुक्त कर दो हम इंतजार कर रहे हैं कि कोई आएगा हमें व्यर्थ से मुक्त करेगा और बाबा ने कहा है कोई नहीं आएगा आपको व्यर्थ से मुक्ष करने के लिए आपको खुद को व्यर्थ से मुक्ष करना पड़ेगा उसका आधार बाबा ने चार सब्जेक्ट बता दिये। जैसे आपके माबाप आपको किताब दिला सकते हैं, आपका टीचर उन किताबों को पढ़ा सकता है, लेकिं उन किताबों को पढ़के अपनी याद में रखना, परफॉर्मेंस के योग्या बनना ये आपकी ही महन्त आदी आपकी। तो व्यर्थ आ रहा है, कोई आके मिटाएगा, कोई नहीं मिटाएगा, किसी के इंतजार करना बंद कर दो, कोई हमारे व्यर्थ नहीं मिटाएगा, यह मैंने बहुत गहन अन्भूती करके रही लिए तने सालों में, कोई नहीं मिटाएगा, जो व्यर्थ मिटाएगे, तो कर्म करना है क्योंकि कर्म से भाग्य बनेगा मेरा भाग्य नहीं बनना है तुम बच्चों का भाग्य बनना है इसलिए मैं करावनहार बनके कराऊंगा पर करनहार बनकर तुम्हें करना पड़ेगा क्योंकि मेरा भाग्य निर्माण हो रहा है इसलिए मुझे इस बात की accurate समझ अपने आपने लाने के समझ रहे हैं आप सब accurate यह समझ ना है मैं हमेशा से example देता हूँ आप जिस करम को कर रहे हो आप जिस चीज को ले रहे हो उस चीज का जो यूज है अगर वो चीज अपना यूज साबित नहीं करती है आपके लिए तो वो वेस्ट है आपने चाता लिया लेकिन वो आपको बारिस से नहीं बचाता है तो वो चाता वेस्ट है आपने गाड़ी खरीदी लेकिन वो चल नहीं रही है आपकी मंजिर पर निजा रही है वो वेस्ट है आपने सर्दी में कपड़े खरीदे पहने गर्माहाटी नहीं लग रही है तो इसका मतलब वेस्ट जो भी चीज जिस परपज के लिए ली जाती है यदि वो वो परपज पूरा नहीं कर रही है वो वेस्ट है हुझा उसके वेस्ट होने में भी दो चीज़े इंपोर्टेंट हैं ध्यान से समझना पहली चीज क्या वो चीज वेस्ट है या मुझे उसका प्रियोग नहीं आता है आप किसी चीज को वेस्ट दो तरीके से कर सकते हो एक तो वो चीज है ही खराब मल्या कार है वो है ही खराब एक है कि मुझे चलानी नहीं आती मुझे ऑपरेट करनी नहीं आती मुझे उसकी यूजिस ही नहीं पता कैसे उसको यूज करना होता है इसका मतलब साफ हो गया यहराई से समझना इस बात को कि व्यर्थ मैं कर रही हूं या वो व्यर्थ है इसको समझने के लिए भी बुद्धी चाहिए इसलिए बाबा के सामने कहते मेरी बुद्धी का ताला खोलो मेरी बुद्धी को समझ दो मेरी बुद्धी को डिवाइन बनाओ मेरी बुद्धी में वो एक्टिवेस ही ताकि मैं ये समझ सकूँ मेरे लिए क्या important है understand करना मेरे लिए क्या important है मुझे क्या चाहिए और उसके साथ साथ उसकी प्रियोग विधी क्या है आज बड़ी गहरी बाते बाबा टच करा रहे है एक और चीज मैं आपको यहाँ पर बताओ यह सब ने लिखी लिया होगा क्योंकि आत्मा को हमें यहाँ पर क्या बनाना है यहाँ पुरसार चल रहा है सोल है कला और दिहान रखना कोई भी चीज कला आर्ट तब बनती है यानि कि वो चीज आर्ट तब कहलाती है जब उसके प्रियोग में आप नैचुरल हो एक्यूरेट हो रिजल्ट ओरियेंटिड हो और सबसे खुबसुरुत बात इन तीनों चीजों के साथ साथ कला जो होती है वो एक सबसे बड़ी चीज देती है खुशी और सुख तब वो कहलाती है कला और ना सिर्व वो खुद को खुशी और सुख देती है लेकिन सर्व को इसके लिए बाबा ने अव्यक्तवाणियों में एक खास बात कही है यदि आपके अंदर कर्म करने की सही कला होगी तो आपका कर्म इंपोर्टेंट बात है ये आपका कर्म आपको साथियों को और जिनके लिए किया गया है और जिनके लिए कर्म किया गया है वो सुख देगा ये सुख और खुशी दौनों देगा ये बाबा के अविक्तवाणियों में अंडरस्टेंड ये करना है कि कोई भी कर्म मेरा कला है या नहीं उसकी चेकिंग आप इस बास से करो वो आपको भी खुशी और सुख दे जिनके साथ मिलके आप उस कर्म को कर रहे हो आपके सहयोग्यों को भी सुख और खुशी दे और जिनके लिए आपने वो कर्म किया है जिनको शुक भी खुशी और अगर ऐसा नहीं है इसका मतलब अभी आपका कर्म कला बना नहीं है आपने उस कर्म को करने की कला अभी आई नहीं है अब सब्सक्राइब अब सवाल एक और है दो बात ध्यान से समझना वाग एक है जो हमने आपे लिखा कलाशम क्योंकि मुझे कलावान बनना है बनना किसको है कलाशम को अपनी कलाएं जागरत करनी है लेकिन ये कलाएं देने वाला कौन है इन कलाओं का दाता कौन है वो है परमात्मा क्योंकि वही उनका सिक्षक है उसी को उनका संपूर्ण ग्यान है तो मुझे क्या क्या चीज पता होनी चाहिए यथार्था के लिए कब मेरी याद यथार्थ होगी जब मुझे ये पता होगा कि ये मेरा लक्ष क्या है कला मेरा लक्ष है कलावान बनना है बड़ी ही गहरी सी ये एक वो चीज है मुझे कलावान बनना है अब कलावान बनने के लिए मुझे आत्मा को क्या चीज चाहिए सर्व गुण चाहिए प्लस सर्व शक्तियां चाहिए ये सदा मेरे इमर्ज रहे हैं मुझ में ही मैं वो हिरन हूँ जिसकी कस्तूरियूस की नाभी में है बस उसे पता नहीं है तो मुझे इनको रियलाइज करना है कि ये गुण मेरे ही हैं ये सक्तियां मेरी ही हैं लेकिन ये सदा इमर्ज कब रह पाएंगी जब मैं आत्मा परमात्मा पिता के साथ कम्बाइन्ड रहूँगी यहां मुझे चाहिए ये कम्बाइन्ड स्टेज अब एक और खास बाता हम सबको समझनी है यदि मुझे आत्मा के सर्वगुन सर्वशक्तियां जाग जाएं और मैं आत्मा कर्म करने की इस कला की महारत हासिल कर लो तो ना मुझे लोकिक मैं कुछ भी मांगने की आवशक्ता है ना अलोकिक क्यों? क्योंकि मेरी ये कला मेरे लिए मेरी सब ही जरूरतों को पूरा कर देगी लोकिक हो या अलोकिक? पूरा कर देगी ये समझना इंपॉर्टेंट है और हैं एक एकला की बात नहीं कर रहे हैं हम सोल है कलाओं की बात कर देगी यही कारण होता है कि सत्युग में हमारी सभी जरूरतें, सभी आवशक्ताएं हाईयस्ट और होलियस्ट तरीके से नेच्रली पूरी होती हैं क्योंकि हमें सोल है कलाओं डवलप हो चुकी हैं मैं सोचेंगे यह सब कुछ क्यों बता रहरैं हूं मैं यथार्थ हूं क्योंकि अगर मुझे लगता है क्या लगता है अब यदि मुझे लगता है कि मैं यहां पर हूं और मेरी याद यथार्थ है, बिंदू से बिंदू की याद मेरी यथार्थ चल रही है मुझे मेरा घर और मेरा बाप यथार्थ याद है तो चेक करो क्या मैं कलावान बन रही हूँ अर्थात, क्या मुझे समय पर, सही इस्थान पर, मैं सही समय पर, सही समय, सही इस्थान, सही परिस्थिती मैं आवश्यक, गुर्ण, शक्ति, कला, प्रियोग करना आता है अगर यह नहीं हो रहा है अगर यह नहीं हो रहा है इसका मतलब यह याद एक्यूरेट नहीं है क्यूं, बावर क्या कहा है याद भी कर्म है और कर्म की खास बात होती है, प्राप्ति अगर कर्म से प्राप्ति नहीं हो रही है तो कर्म व्यर्थ के खाते में जा रहा है अगर प्राप्ति नहीं है तो लोटिया बस्पाटूब याद रखना यथार्थ याद माना और टो मेर्टिक प्राप्ति स्वरूप जो कि मैंने अभी आपको एक्जामपल भी दिया बैटरी चार्ज होने का गर्माहट महसूस करने का और एक बात और जब याद एक्जूरेट हो जाएगी इंतजार समाप्त हो जाएगा इंतजार करने की आदत खत्ब यथार्थ याद की पहचाने है तिर आप ये जाने करोगे कोई आएगा कोई मेरी मदद करो कोई मुझे अव्यार्थ से मुक्त करो कुछ करो ना कनेक्शन करवड़ है कनेक्शन अगर यथार्थ है तो इंतजार खतम इंतजान पूरा अब इसकी शुरुबात करने का एक तरीका कैसे याद नेचुरल फॉर्मेट पर जाती है याद को नेचुरल कैसे बनाए यथार्था से कैसे याद को नेचुरल बर आए अभी इससे एक स्टेप पहले और चुटा सा छुट गया याद आया बज़े कि पहले बूर पूरा करा रहेते है इससे बाद मिलेते है जैसे हमने आत्मा के विशे में चिंतन किया कि आत्मा को हमने सारा जाना क्या है कैसी है क्यूं आई है क्या करता है इसके साथ मुझे परमात्मा के विशे में भी पूरा पता होना चाहिए क्या ये कौन है क्या है इनके करतव्य क्या है वो नहीं जो कोर्स में सुन लेते हो आप वो भी याद रखने है लेकिन वो सिर्फ जान काई तक है करतव्य बड़े गहरे है और बगवान का बस मैं एक मोस्ट इंपोर्टेंट करतव्य याद रखता हूँ जो अभी भी बावन अती चाहिए पहले मुरली में कवर किया मैं तुम्हारे कोई और काम करने नहीं आता हूँ बस मेरा तो एक ही करतव्य है पतेत से पावन बनाना मैंने इसके उपर बहुत विचार किये तो मुझे बास गहरी समझ में आ गए कि बाबा ने सब कुछ कह दिया इस एक बास से कैसे कह दिया क्योंकि बाबा ने एक दूसरा वर्दान दिया है क्या वर्दान दिया है बाबा ने बाबा कहते बच्चे पवित्रता सुख शान्ती की जननी है ये भगवान का वर्दान है इसलिए भगवान पतित से पावन बनाने आता है क्योंकि वो हम बच्चों को सुक और शांती देना चाहता है तो वो हमारे लिए सुक शांती का वो आधार दे देता है क्योंकि भगवान हमें निराधार बनाने आया है बड़ी गहरी बात है इसलिए वो हमें ऐसा आधार दे देता है जिस एक आधार से मेरा सर्वस्व जीवन निराधार बन जाए मुझे किसी की आवशक्ता ही न पड़े इसलिए भगवान कहते बच्चे अगर तुने पवित्रता का आधार पकड़ लिया तो तेरे जीवन में सुख शान्ती ओर्टोमेटिक फिलो करेगी तो भगवान को यथार्थ पहचानने का अर्थ क्या हुआ भगवान के करतव्य को यथार्थ पहचानना और उस करतव्य का मददगार बनना क्योंकि भगवान किनको ढूंड रहा है भगवान खुदाई खिदमतगारों को ढूंड रहा है अंडरस्टेंड करना इस बात को आपके आई से इन्हें ढूंड रहा है भगवान भगवान क्या कहता है मेरे सच्चे खिदमतगार वो बच्चे हैं जो पवित्रता के साथ जीवन जीते हुए पवित्रता की प्रेरणा बन जाते हैं पवित्रता की प्रेरणा बने तो सबसे पहली बात यदि मैं भगवान को पूरा जान गई तो अब मैं उससे इस पूल एक्षाएं प्रकट नहीं करूँगी क्योंकि उसने साफ कहा है ना मैं मरे को जिन्दा करने आता हूँ ना मैं बीमारों को ठीक करने आता हूँ ना मैं तुम्हारे धंदे देखने आता हूँ मैंने तुम्हें आते ही आत्मा का पाठ पढ़ाया, मैंने तुम्हें आते ही कर्मों की गती का पाठ पढ़ाया, और मैंने तुम्हें बता दिया, कि देह, मैं तो विचित्र हूँ, तुम भी विचित्र हूँ, मैं तो तुम्हें सत्य समझाने आया हूँ, क्योंकि मैं सत्यम सि सिखाकर सत्यू की दुनिया में ले जाने आ तुमने मुझे कल्यूग को ठीक करने के लिए नहीं बुनाया है तुमने मुझे सत्यू की दुनिया को स्थापना करने के लिए बुलाया है सुख की दुनिया के लिए बलाएं दुख की दुनिया में थेगड़ी लगाने नहीं आया हूं मैं उसके लिए धरम इस्थापक भेज दिये थे उसके लिए तो मैंने महात्मा भेज दिये थे गुरु भेज़ दिये थे, शास्त्र थे इहां पर, जिसे थेगणियां लग रही थी, सभला हुआ था, मैं तो परिवर्तन करने आया हूं, नया करने आया हूं अंडिस्टेंड करें, ये समझना, भगवान के थौट परसेश को समझना कि भगवान एक्जेक्ट्री क्या करने आया है, उसके मन में क्या चल रहा है, मैं अपना मन भगवान पर थोप रहा हूं, या भगवान के मन को मैं समझ के जीवन दी रहा हूं, that's very, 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 very important और जब मुझ आत्मा को मुझ आत्मा के करतव्य और परमात्मा के करतव्यों की समझ आ जाएगी, उसके बाद जो हमारी कनेक्टिविटी होगी, वो होगी यथार्थ कनेक्टिविटी, accurate connection और इसके लिए बाबा ने बड़ी गहरी बात बताई, कि बच्चे कनेक्टिविटी कम एक्क्यूरेट होता है, किसी भी कनेक्टिविटी एक्क्यूरेशी किस बात पर डिपेंड करती है, तो बाबा ने इस बात के लिए एक गहरी चीज बताई है, एक ही चीज है वो, जिससे corrections गहरे होते हैं, जिससे रिस्तों में गहराई आती है, जिस शब्द का नाम ही है, feeling Feeling, भावना है इसलिए भगवान ने इस पस्ट भक्ती मार्क से ही सब कहते आए, भगवान भावना का भूका है आप चेक करना, जिस चीज में आपका भाव जाता है, जहां आपकी भावनाएं जुड़ी होती है, भावनाएं जुड़ी होती है ऐसा कह लो, जहां आप भावनाओं से जुड़े होते हैं, जहां आप गहरी भावनाओं से जुड़े होते हैं वो आपको ना चाहते भी याद आते रहते हैं ना चाहते भी याद आते रहते हैं उन्हें याद करना नहीं पड़ता आपको, लेकिन वो याद आते रहते हैं यही है तरीका नेचल याद का इसका मतलब important क्या चीज हो गया, मेरा एक ही लक्ष है कि मुझे ये देखना है, अभी मेरे भाव और भावनाएं किन के साथ हैं अभी कहां हैं, किन के साथ हैं ये गहरी चांच करना ही है और बस इन भाव भावनाओं को ये देखना हैं कहां हैं, किसके साथ हैं और इसके साथ ये भी देखना है चलो जहां भी हैं, जिसके साथ भी हैं उसका result क्या है उसका result क्या है यह अपने आप से बात कीजिए यह आपको accuracy की और लेके जाएगा इंसान मतलब highest result की तरफ जाए गीता में जो कहा गया है अर्जुन तु कर्म कर फल की इक्षा मत कर का अर्थ यह नहीं था कि तुझे फल की इक्षा करने का अर्थ यह था कि कर्म की quality पर ध्यान दे तो फल तो automatic है लेकि फल तो ध्यान रखना है यह तो ध्यान रखके बोना पड़ेगा कि मैं बीज क्या बो रहा हूं अगर मैं काटे के बीज बोंगा तो सिर्फ काटे ही पैदा होंगे ना अगर मैं आम का बीज बोंगा तभी मैं आम प्राप कर सकता हूं तो result मुझे वैसे तो मन में रखना है कि मैं बो क्या रहा हूं मुझे परणाम क्या चाहिए मुझे सुख चाहिए शान्ती चाहिए आनंद चाहिए अवित्रता चाहिए निर्विघंता चाहिए तो पहले यह चेक करना होगा कि मैं बीज कौन सा बो रहा हूं और बीज कहां से हैं यह भाव और भावनाएं वो जानकारियां वो विचार वे आपके बीज है अंडर्स्टेंड करना है यह है यथारता की पहचान यह है सही विधी से सिद्धी तक पहुचना है हम गडबड क्या कर रहे हैं हम चीजे प्राप्त करने की कोशिस कर रहे हैं मेरा घर ठीक कर दो मेरा बच्चा ठीक कर दो मेरी बुद्धी ठीक कर दो मेरी पढ़ाई ठीक कर कर दो वो सब कुछ ठीक हो जाएगा कि यूठीक हो जाएगा ध्यान से समझो आप आधार देखवा वह सब गहरा चलते हैं इसमें कोई भी कर्म हो आपका कोई भी कर्म ले लो इस धरती का कोई भी कर्म उस कर्म की क्वालिटी चेक करना ध्यान से रिसोर्स पर डिपेंड है या वैल्यू पर सौ प्रतिसत आपका आणसर होगा वैल्यू पर जिसके एक्जामपल मैं हमेशा सधान रूप में देता रहता हूं क्यक्वी दो क्लाश के अंदर पढ़ने वाले दो बच्चों के रिजल्ट जो डिफरेंट आते हैं जबकि उनकी फीस सेम है, ड्रेस सेम है, बेंच सेम है, स्कूल सेम है, टीचर सेम है गिंअज सेम है, इच एवरी रिसोर्स जिसकी जरूरत है, सब सेम है बट result में अंतर है उसका एक मातर कारण है गुण और संसकार value इससे ये बात स्पस्ट हो जाती है यदि values में समानता आ जाए values में समानता आ जाए तो रिजल्ट समान हो जाएंगे जैसे किसी दुकान पर जाओ दो dresses है same price की है एक बंदे नव प्राइस पे के address ले ली आपको भी वही dress वही color वही सब कुछ चाहिए तो same value पे करने पड़ेगी same value आप भी वही value पे करके वही dress enjoy कर सकते हो यही समझना है फिर चाहे वह किसी dress की बात चल रही हो किसी achievement की बात चल रही हो किसी भी कर्म की सफ़ल तक बात चल रही हो value को save करना पड़ेगी तो common sense की बात है मुझे चीज की demand करनी चाहिए या value का इंतजाम करना चाहिए चीजों को पसंद करो result को पसंद करो लेकिन ये check करो क्या उसके लायक हम हैं इसलिए कहा जाता है लायक बनिये deserving बनिये desirous नहीं इसलिए भगवान में पार्ट पढ़ाया है एक्छा मात्रम अबध्या का लेकिन भगवान दूसरा पार्ट पढ़ाया है कि पुर्शार्थी किसी दी एक्छा को पूरा कर सकता है मतलब deserving की सभी desires पूरी हो जाती है उसे एक्छा करनी नहीं पड़ती तो सिद्धान्त कहता है लायक बनो एक्छुक नहीं लिख लो इस sentence को बड़ा-बड़ा करके लायक बनो एक्छुक नहीं और ये है यथार्थ याद की बहचान अभी मैं इसके बारे में कल के सेसम में करेंगे इसको और डीप जाएंगे कि यथार्थ याद के पैटर्ज क्या पनाएंगे पुश्या गुश्या पुश्या झाल झाल